मुतरम जगतगुरु शंकराजारजी से गुजारिश है कि वो अपने तर्सुरात पेश करें इस महान काईक्रम के आयोजगण, आगंतुक अतिथीगण, एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जब क्रपा होती है, तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारम भकिया मैंने की जब जगद गुरू संकरा चार्जभी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाट सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्द, मुसल्मान को बेदर्द, तल्वार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर सायद धर्टी में कोई दुखी होगा तो सबसे जादा दुख मुझ को होता है ये ना सच्चाई है और ना कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कल्मा ही कुरान सरीप का बताता है कि नहीं है अबादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह भलाया बताये बेदों का रस बेदों का रस नि चोड़ करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पेगाम को एक ही कलमे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंत दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कल में कोई पढ़कर के हिंदु अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धर्मात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्भो किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दें की गहरायों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई बुराई नहीं है इसलाम परमात्मा के दौरा बताया गया सिध्धानत है इसलाम किसी व्यक्ति का अपना नियम नहीं है अपना सिद्धान पना है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्द कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुनिया में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुँच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा शास्त्रों को हिंदू धर्मकरंतों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोध किया गया ये अंडा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संक्रा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पाँच बार इबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धानतों का विरोध करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं? कैसे रहते हैं? अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आप से बड़ा इनसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हूँ है तो हम से बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने कातात पर इस सर्फ एक है कि मैंने ये अन्भो किया है कि ये एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग पूछते हैं कि आप मसल्मानों में क्यों जाते हो आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं वो हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का क्या हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मिसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके उजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने ही नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है और शायद जो संस्कित का सनातन सब्द है अगर किसी भाषा में उसको इसलाम कहा जाए तो कोई बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमात्मा सब का है ये संदेश रिश्यों मुन्यों ने दिया और यही संदेश परमात्मा का भेजा हुआ संदेश सेम हमारे मुहम्मद صاحب ने इस पैगाम को हम को दिया तो हम बहुद भाव क्यों करें यहाँ पर भारत का मुशलमान एक बात बिल्कुल मैं असपश्ट बता रहा हूँ आप से अगर भारत का मुशलमान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसलमानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी ये भी मैं जानता हूँ कि भारत के सच्चे हिंदूओं को जो सच्चे सनातन धर्मी हैं उनको मुसलमानों से प्रेम चाहिए उनको मुसलमानों से भेद नहीं चाहिए अगर कोई अच्छा हिंदू है सच्छा हिंदू अपने कहता है तो पहले तो सनातन धर्म को मानता हो अगर हिंदू की परिभाशा सनातन धर्म से हट करके कोई परिभाशा है तो ऐसे हिंदु धर्म को मैं तिलांजली देता हूँ हिंदु धर्म कुछ नहीं है पिर हिंदु धर्म वही है जो बेद को माने पुरान को माने और सनातन को माने सनातन धर्म धर्म है और उस धर्म को न मान के अपनी एक नई ब्योस्ता चलाना शुरू कर दे इसका मतलब यह है अन्नाम भगवान का ले एक बात और बता देता हूँ भगवान कोई आदमी की तरह नहीं है कि रोज रोज नियम बदलेगा रोज रोज नियम बदलना आदमियों का काम है हमारे पूर प्रधान मंतरी साथ मुझे दुख होता है कभी कभी एद्यव की लोग यह न समझ बैठे कि मैं उनका विरोधी हूँ विरोधी नहीं हूँ लेकिन उनको खुद सनातर धर्म की परिभाशा नहीं आती है बिदेश में जाकर के हिद्धु धर्म की गलत परिभाशा कर दिये और हमको सबको यह दुख हुआ कि किस स्कूल में जाके पढ़े है धर्म के बारे में बिना पढ़े हुए धर्म के बारे में बोलना गलत है पहले धर्म को जान लेना चाहिए पिर धर्म के बारे में बोलोगे तो प्रेम फैलेगा, शांती फैलेगी इंसानियत सारी चारो तरब चारो दिशाओं में इंसानियत का प्रकार्श होगा और मैं तो कहता हूँ कि अगर संकराचार्ज लोग सब मिलकर के इस बिचार में इस्थित हो जाएं कि सनातन धर्म वो धर्म है जो इसलाम से अलग नहीं इसलाम वो धर्म है जो सनातन से अलग नहीं जो भेद पैदा होता है या राजनीती में होता है साम, दाम, दंड, भेद या राजनीती में है धर्म में नहीं है धर्म में है एको ब्रम दुतियो नास्ती एक मिव दुतियम ब्रम ला इल्लाह इल्लाह ये धर्म कहता है ये धर्म की बात है इसलिए हम भगवान की आराधना करते हैं उपासना करते हैं परमात्मा एक है और परमात्मा बार बार नियम नहीं बदलता कि धरती पर इंसान बदलते जा रहे हैं तो परमात्मापना नियम बदलता चला जा रहा है ये एक बात याद रखिएगा जब सक शुरुआत हुई होगी और जब तक ये दुनिया रहेगी इश्वर का सिद्धान्त एक था एक है एक ही रहेगा मानने वाले आपसमें भेद पैदा करें तो इसमें उसका कोई दोक्ष नहीं है दोस्त उन लोगों का है जो लोग भेद पैदा करके परतिष्ठा पाँचाएते हैं खास करके इतना जान लिए धर्म भेद को मिटाता है और राजनीती भेद को बढ़ाती है राजनीती का अस्तर केवल राष्ट की ब्योस्ता तक है और धर्म पूरे विश्व के लिए है राजनीती से केवल आप देश का हिद कर सकते हैं लेकिन अगर विश्व का हिद करना चाहते हैं तो धर्म क्या आउश्वता है और वो धर्म कुरान में असपस्ट रूप से अच्छी तरह से समझाया गया है बताया गया है हमें हिंदी की कुरान भी प्राप्त है उपलब्ध है आज अंगरेजी की भी मिल गई है और हम तो चाहिते हैं कुरान शरीफ सारी दुनिया में अगर इस गरंथ को पहुँचाया जाए और पहुचाना चाहिए मैं तो मुसल्मानों से एक जरूर बात कहुँगा कि आप लोग एक चीज़ का ध्यान दे आप के पडोस में जिस भी भाशा को जानने वाला ब्यक्ति रहता हो जिस भी भाशा को कोशिश कीजिए किया आप इस कुरान जैसे पवित गंत को उसको उसकी भाशा में पहुचाईए और मेरी स्वह में सारी दुनिया में एक कुरान पहुचेगा तो सारी दुनिया में सारी दुनिया में शांती होगी सारी दुनिया में अमन होगा और सारी दुनिया में ऐसे ही इतने प्रीमियों के बीच में संक्राचाज को पहुँचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी शंकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाईए आप लोग भी संकोच छोड़िए हम जानते हैं कभी कभी संकोच में कभी कभी इस देश के कुछ जो फिरका परस्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिलने ही पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने खड़े हैं आए हैं हम आपको गले से लगा रहे हैं लगाते हैं दिल भी मिलाएंगे गलाभी मिलाएंगे अजरूरत पड़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और शिर कटाने की जूरत पड़ जाए कि इसलाम कि आपके लिए संक्रा चार duh आपका साथ देगा क्योंकि संक्रा चार जानते हैं इसलाम धोखा नहीं है संक्राचाच जानते हैं इस्राम बर्बादी का रास्ता नहीं है संक्राचाच को पता है कि जो बेद में लिखा है वही कुरान में लिखा है इसलिए हमारा धर्म नहीं छूटेगा हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं तो मुसल्मान परमातमा का बनाया है आदमी का नहीं हिंदू जो अपने कहते हैं वो भी जान लें कि वो परमातमा के बनाये हैं तो मुसल्मानों से भाव करना बंद कर दें और हमारी तरह सबसे प्रेम करें दाक्टर लकनार साथ देखिए मैं अपर चित्था जानता नहीं था और मैं बड़ा प्रशन हूँ कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्यवाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूंगा कि परमात्मा उनको शक्त दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब्वे बड़ी सभाओं में समोधित करते हुए और हम लोगों के उपर वो स्वयम करपा बनाए रखें और हम उनके साथ रहेंगे जहां बेजोतों की सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्दों के साथ जीवन में अब जब भी आत करेंगे जब तक मेरा शरीर है हम आपकी सभाओं में आते रहेंगे ओम शानती ही शानती ही शानती ही शानती ही शुक्रिया और अल्ला ताला शंकर अच्छारिय जी को अधायत फरमाए